हेलो भाई लोग, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आप सभी का Gaurav Jha Fitness में। तो आज भाई बात करने वाले हैं कि बाइसेप्स ग्रो क्यों नहीं होता है, ठीक है। और जिन भाई के पास डंबल है और घर पे एक्सरसाइज करते हैं, वो कुछ चार चीजों का ध्यान अगर आप रखते हो तब आपका बाइसेप्स ग्रो होके आएगा। अगर ये चार चीज का ध्यान आप नहीं रख रहे हो, लगातार एक्सरसाइज कर रहे हैं, कुछ भी मतलब मतलब एक्सरसाइज का फॉर्म किस तरीके से हो, कौन सा एक्सरसाइज परफॉर्म करना है, किससे हमारा मसल्स ग्रो हो रहा है, या फिर आपका मसल वहीं पे रुक गया है, मतलब बाइसेप्स का साइज आपका इंक्रीज होकर नहीं आ रहा है, तो ये वीडियो बहुत ही हेल्प करने वाला है आपको। एक नॉलेजेबल वीडियो है जिससे कि आप अपने बाइसेप्स के मसल्स को ग्रो कर सकते हो सिर्फ डंबल का यूज करके। कुछ वेरिएशन बताऊंगा किस तरीके से करना है, क्या क्या गलती आप लोग करते हो। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, साथ में देखो पूरा वीडियो और समझो वीडियो को कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ बाइसेप्स से रिलेटेड। भाई नेचुरली है सारा कुछ, मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन टेक्निक्स पे ध्यान आपको देना पड़ेगा, डाइट पे ध्यान आपको देना पड़ेगा। बाकी कुछ बात करना तो इंस्टाग्राम पे Gaurav Jha Fitness के नाम से इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हो। प्रॉपर बाइसेप्स ग्रो होके आएगा ये सब चीज अगर आप साथ में फॉलो करते हो। तो सबसे पहले अगर आप बाइसेप्स का एक्सरसाइज कर रहे हो तो पुशअप्स बहुत मेरे भाई स्किप कर देते हैं कि भाई घर पे एक्सरसाइज कर रहे, डंबल है ही तो पुशअप्स लगाने से क्या होगा। नहीं भाई, पुशअप्स आपको एक तो बाइसेप्स का पुशअप्स होता है और नॉर्मल पुशअप्स, कोई सा भी पुशअप्स आपको करना ही करना है, जिससे कि क्या होगा, आप कोई पुशअप्स करोगे तो आपका ये जो है आर्म्स भाई इन्वॉल्व हो ही जाता है किसी न किसी तरीके से, तो आपका आर्म्स पंप हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा, जिससे कि आपको हेल्प होगा आपके बाइसेप्स ग्रो करने में। इसके बाद चाहे आप इस पार्ट को टारगेट करो, ठीक है, चाहे आप ट्राइसेप्स को टारगेट करो, पूरा आपका आर्म्स इंगेज हुआ रहेगा पुशअप्स मारते टाइम। तो सबसे पहला एक्सरसाइज जो होगा आपका, पहले कुछ रेपिटेशंस पुशअप्स का निकालोगे, चाहे दस बार निकालो, पांच बार निकालो, सामने रख के ऑल the way up, all सामने रख के ऑल the way up, इस तरीके से सिंपल पुशअप। इसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना है, जो पुशअप आपसे लग सके, क्लोज ग्रिप, वाइड ग्रिप, ज्यादा वाइड नहीं तो चेस्ट में ज्यादा फोकस हो जाएगा, पीछे करके हाथ इस तरीके से। ये जो होता है आपका, ये होता है बाइसेप्स का पुशअप, ठीक है। इसमें भी सर सामने रख के ये वाला पुशअप्स भी आप लगा सकते हो भाई, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। नॉर्मल नॉर्मल पुशअप्स भी लगा सकते हो, सारा कुछ। ये आपका पहला एक्सरसाइज जो कि आपको परफॉर्म करना है, और ये मेरे बहुत भाई स्किप कर देते हैं। पुशअप्स मारने से क्या ही होता है, पुशअप्स मारने से कुछ नहीं होता। तो आपका आर्म्स पंप होकर आएगा, आपका अपर बॉडी चार्ज होगा, और बॉडी वेट से आप सबसे पहले तो बॉडी वेट के साथ यूज टू हो जाओगे, बॉडी वेट के साथ कोई भी एक्सरसाइज अच्छे तरीके से आप परफॉर्म कर सको, ठीक है। चलो अभी दूसरा नंबर टिप जिसपे आपको ध्यान देना है बाइसेप्स ग्रो करने के लिए, तो पहला हो गया बाइसेप्स पुशअप्स करना ही करना है, दस से पंद्रह रेपिटेशन ही करना है, लेकिन करना है। आर्म्स को थोड़ा बहुत चार्ज कर लेना है, एक से दो सेट लगा के, ठीक है। तो दूसरा नंबर जो हमारा चीज हो जाता है भाई कि आप डंबल से एक्सरसाइज कर रहे हो, ठीक है, चाहे आप हैमर कर रहे हो, चाहे आप कर्ल कर रहे हो, चाहे आप कंसंट्रेशन कर रहे हो, कोई भी आइसोलेशन का एक्सरसाइज कर रहे हो, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपका जो फॉर्म होगा, जो भी बाइसेप्स का एक्सरसाइज, चाहे आप कर्ल लगाओ चाहे हैमर लगाओ, ठीक है, कोई भी एक्सरसाइज लगाओ, तो आपको शोल्डर को पूरा नीचे की तरफ छोड़ना है। मतलब शोल्डर जो है आपका, ये जो आपका चौड़ाई होता है ना, ये आपका कॉलर से जो थोड़ा नीचे रहेगा शोल्डर, ठीक है, जिससे कि आपका शोल्डर पूरा रिलैक्स हो जाएगा और जो भी आप वेट ऊपर लेके आओगे वो सिर्फ और सिर्फ यू सिर्फ और सिर्फ उठेगा आपके बाइसेप्स के मदद से। और एक्सरसाइज करना है एकदम स्लो परफॉर्म। दिखा देता हूं मैं, बाइसेप कर्ल, हैमर कर्ल सब लोगों को पता है, एक एक बार करके मैं दिखाते रहा हूं। जैसे कि आप बाइसेप्स कर्ल कर्ल लगाए भाई अंदर वाले पार्ट के लिए, ठीक है, ये आप लगा रहे हो, सबसे पहले तो शोल्डर पूरा नीचे छोड़ोगे, ठीक, पूरा नीचे छोड़ोगे कि आपको शोल्डर का कोई हेल्प ही नहीं हेल्प ही नहीं लेना है, ठीक है। फिर इसको ऑल द वे अप ऊपर लेके आएंगे, बाइसेप स्क्वीज, फिर ऑल द वे डाउन, इस तरीके से ऊपर लेके आएंगे ऑल द वे अप, फिर स्लोली डाउन। ना शोल्डर को ज्यादा मूवमेंट, अगर ये करोगे आप शोल्डर को ऊपर करके फिर जान लगा के ऊपर उठा भी लेते हो तो आपका शोल्डर इंगेज होके आएगा, बाइसेप्स पे फर्क नहीं पड़ेगा। टिप्स नंबर दो, क्या करना है आपको, शोल्डर को नीचे छोड़ना है, चाहे कोई सा भी डंबल हो, पांच केजी, दो केजी, ढाई केजी, दस केजी, जितना का भी डंबल हो, शोल्डर पर नीचे छोड़ो, ठीक है। एल्बो को लॉक कर लो, एल्बो ज्यादा आगे पीछे नहीं होगा, शरीर को सीधा रखो, ठीक है। और जो डंबल है उसको क्लीन तरीके से ऊपर लेके आओ, फिर all the way down. Slowly perform करोगे, जितना परफेक्ट फॉर्म के साथ परफॉर्म करोगे उतना बेहतरीन आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। और ये हमारा कर्ल और हैमर था, हैमर भी लगाते हो तो आपको सेम तरीके से लगाना होगा, शोल्डर पर ये छोड़ना है और ये सारा एक्सरसाइज स्लोली परफॉर्म करना है, इससे कि प्रॉपर आपके मसल्स को फोकस कर सको और प्रॉपर प्रॉपर टाइमिंग के साथ वर्क मसल्स पे काम कर सको भाई, ठीक है। पहला टिप्स पुशअप्स वाला था, दूसरा टिप्स ये डंबल से कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हो उससे आपका शोल्डर छोड़ना है, ठीक है, और ये मूवमेंट पे ध्यान देना है, बॉडी आपका मूव नहीं करेगा। तीसरा नंबर एक्सरसाइज, वेरिएशंस कैसे डालना है, चाहे आप कर्ल लगा लिए भाई, हैमर लगा लिए, कुछ कुछ एक्सरसाइज लगा लिए, वेरिएशंस का कितना इंपॉर्टेंस है BICEPS वर्कआउट में, ठीक है। चाहे आप कोई सा भी वर्कआउट कर रहे हो, वेरिएशंस बहुत जरूरी है। अगर आप देख रहे हो कि आपके अगल बगल में ही कोई आपका भाई जिम वगैरह करता है, ठीक है, और वो एक्सरसाइज सेम सेम एक्सरसाइज कर रहा है, तो दो साल तीन साल में ग्रोथ मिलेगा। वहीं पे आप दूसरे बंदे को देखोगे जो बहुत सारे वेरिएशंस करता है, वर्कआउट को स्वैप करता है, कुछ कुछ नया एक्सरसाइज बीच बीच में ऐड करता है, तो वो क्या होता है, आपका बॉडी उसको अडेप्ट नहीं कर पाता है कि हाँ यही एक्सरसाइज करेगा डेली डेली डेली, तो आपका बॉडी अलग तरीके से रिस्पॉन्स करता है और आपका बॉडी उससे, आपका जो बाइसेप्स है उससे जल्दी आपका ग्रोथ दिखता है उसमें, ठीक है। तो इसमें वेरिएशंस क्या क्या कुछ कुछ डाल सकते हो, जैसे कि आप बाइसेप्स के राउंडनेस पे काम करना है आपको, तो एक एक्सरसाइज है एल्बो को पीछे करके और पूरा हाथ को ऊपर ले आके बाइसेप्स स्क्वीज, ये इस वेरिएशन से आपका बाइसेप्स का राउंडनेस पे काम होगा, ठीक है। एल्बो को पूरा पीछे, फिर डंबल को सामने की तरफ ले आके बाइसेप्स स्क्वीज, बाइसेप्स स्क्वीज, इस तरीके से। ये हमारा हो गया बाइसेप्स के राउंडनेस के लिए। एल्बो पीछे और वेट को बिल्कुल सामने की तरफ लेके आना है, इस तरीके से आप दोनों हाथ से करोगे आपका बाइसेप्स का राउंडनेस बढ़ के आएगा। तो वेरिएशन बहुत इंपॉर्टेंट, एक ये वेरिएशन हो गया। एक और वेरिएशन बताता हूँ, ये आपका क्लोज ग्रिप हो जाए, कोई सा भी डंबल हो, पांच केजी दस केजी, सिर्फ आपको ये यहाँ पकड़ना है ये, और इस तरीके से कम से कम बीस बार पच्चीस बार तीस बार करके सिर्फ एक सेट लगाना है वर्कआउट के बीच में, ठीक है। इस तरीके से पंद्रह से बीस बार करके वर्कआउट के बीच में आप लगाओगे और इसका जो रेंज ऑफ मोशन होगा प्रॉपर नीचे जाओगे फिर प्रॉपर ऊपर लेके आओगे। तो वेरिएशंस बहुत जरूरी है, डंबल से एक्सरसाइज करते हो बॉडी को स्टिल रखना है, पुशअप्स बहुत जरूरी है और एट लास्ट डाइट बहुत जरूरी है। फिर आपका बाइसेप्स खुद ब खुद ग्रो होके आएगा। उतना ज्यादा जल्दी रिजल्ट नहीं मिलेगा, टाइम लगेगा, बट ये कुछ तीन चार चीज पे फोकस करोगे, डाइट में रखोगे कार्बोहाइड्रेट ज्यादा, कार्बोहाइड्रेट से थोड़ा सा कम रखोगे प्रोटीन, ठीक है, अगर आपको मसल गेन करना है तो। और बाकी जो घर का खाना मिल रहा है दाल रोटी बिल्कुल दबा के खाओ, कोई दिक्कत नहीं है। चावल थोड़ा कम कर दो और आप ओट्स वगैरह खाओ। बहुत सारा बेसिक चीज सब है जो कि सस्ते में मिल जाएगा और उससे आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो ये आज का टिप्स था। जो भी एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहे हो प्रॉपर फॉर्म में परफॉर्म करो, स्लोली परफॉर्म करो, वेरिएशंस डालो, अच्छा डाइट रखो, चार चीज फॉलो करो, देखो आपको खुद ब खुद रिजल्ट मिलेगा भाई। सेम सेम एक्सरसाइज मेरा ही वीडियो देख रहे हो आप, फॉलो कर रहे हो बहुत दिन से, रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो कुछ कुछ वेरिएशंस डालो। एक तो मैं आपको बताया ये वाला जिससे कि आप राउंडनेस में काम करोगे, एक क्लोज ग्रिप वाला इस तरीके से जिससे कि आप अंदर वाले बाइसेप्स को मसल्स को टारगेट कर सकते हो। बाकी कंसंट्रेशन वाला ये तो पता ही है आपको, कंसंट्रेशन के लिए, राउंडनेस के लिए बाकी बहुत सारे वीडियोस बाइसेप्स का मिल जाएगा आपको। कुछ चीज बताना था, चार टिप्स जो कि आप लोगों को मदद करेगा अच्छा फिजिक अच्छा बाइसेप्स बनाने में, तो फॉलो करो भाई। और आगे अच्छा अच्छा वीडियो आता रहेगा जो मैं शेयर कर सकता हूँ, सारा कुछ आप लोगों से शेयर करूंगा भाई।